दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश में rojgar panjiyan kaise kare. जी हाँ दोस्तों, यदि आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं और आप पढ़ाई कर रहे हैं या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो rojgar panjiyan होना आपके पास बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों मध्य प्रदेश में जो भी वैकेंसी निकलती हैं सभी में rojgar panjiyan यानी कि रोजगार रजिस्ट्रेशन उसमें मांगा जाता है। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो में आपको rojgar panjiyan आप अपने मोबाइल से कैसे कर सकते हैं दोस्तों, इसकी पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग से बता देता हूं आपको क्या करना है। आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और गूगल सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर देना है mp rojgar panjiyan। इतना टाइप करने के बाद आपके सामने जो भी लिंक पहला शो होगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप पहुंच जाएंगे इसकी ऑफिशियल साइट मध्य प्रदेश रोजगार पोर्टल पर। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर दोस्तों इस तरह से कुछ इस साइट का इंटरफेस हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर अब आपको सबसे ऊपर वाले ये दाईं साइड में लिखा आ रहा है पंजीयन नवीनीकरण या अपडेट, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही दोस्तों हम पहुंच जाएंगे एक नए पेज पर। यहाँ पर कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस हमें दिखाई देगा। अब दोस्तों इसमें अगर आपने पहले कभी रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी जो भी प्रोफाइल है उसे अपडेट कर सकते हैं। और यदि आप नए हैं, नया रजिस्ट्रेशन करना चाह रहे हैं तो दोस्तों आपको रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ जानकारी मांगी जाएगी, जैसे कि इसमें यहाँ पर आप कॉलम देख सकती हैं, इसमें आपका फर्स्ट नेम एंटर करना होगा, यहाँ पर आपका लास्ट नेम एंटर करें। इसके बाद आपको यहाँ पर एक मोबाइल नंबर देना है। यदि आपके पास कोई ईमेल आईडी है तो वह यहाँ पर एंटर कर देनी है और यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड ऐसा बनाना है जो आपको याद हो और जो थोड़ा अच्छा हो, मतलब मजबूत हो, स्ट्रॉन्ग हो, जिसमें कि आप नंबर्स, लेटर्स या सिंबल का यूज कर सकते हैं। वही पासवर्ड यहाँ पर आपको कंफर्म में यहाँ पर एंटर करना है। और इसके बाद आता है हमारे सामने, क्या आप इस rojgar panjiyan की साइट का अपडेट व्हाट्सएप पे पाना चाहती हैं। यदि आप इसका अपडेट व्हाट्सएप पे लेना चाहती हैं तो इस पर आपको टिक कर देना है। अगर नहीं लेना चाहते तो आपको नो वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। अंत में आपको यहाँ एक्सेप्ट टर्म कंडीशन पर क्लिक करके रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर चलिए मैं सभी डिटेल को भर लेता हूँ और आपको बता देता हूँ कि आगे फिर हमें क्या करना है, किस तरह से और भी जानकारी आगे भरनी होंगी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सभी डिटेल भर ली हैं। अब यहाँ पर मैं रजिस्टर पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही हम रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो जो हमने मोबाइल नंबर दिया हुआ उस पर एक ओटीपी आएगा, आपको उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज शो हो जाता है कि आपका यूज़र लॉगिन सफलतापूर्वक बनाया गया है, कृपया पंजीयन के लिए लॉगिन करें। अब हमें यहाँ पर जो हमने पासवर्ड बनाया है और जो नंबर हमने यहाँ पर एंटर किया हुआ है उससे हमें लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम ओके पर क्लिक कर देते हैं।
अब यहाँ पर दोस्तों हमने जो नंबर दिया हुआ है अपना, वह नंबर हमें यहाँ पर एंटर करना है और जो पासवर्ड हमने बनाया है उस पासवर्ड को यहाँ पर एंटर करके जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है आपका, जैसा भी कैप्चा कोड दिखाई दे उसे यहाँ पर एंटर कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता। अब दोस्तों यहाँ पर हमें सबमिट पर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही अब हमारे सामने और सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे जिसमें हमें और भी जानकारी यहाँ पर एंटर करनी हो। अब यहाँ पर दोस्तों हमें क्या जानकारी एंटर करनी है तो आप यहाँ पर देखिए, हमारा नया पंजीयन है तो यहाँ पर हमें टिक लगा मिल रहा है और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि या क्या आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, तो हाँ हम मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, तो इस पर हमें टिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी समर आईडी है उसे यहाँ पर आपको एंटर करना है। समर आईडी डालने से पहले आपको एक बार कंफर्म कर लेना है कि आपका समर आईडी अपडेट है या नहीं, क्योंकि जो समर आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे उसी की डिटेल यहाँ पर आगे शो होने लगेंगी। यानी कि आपका अगर समर आईडी में डेट ऑफ बर्थ या नाम में या फिर कुछ भी गलत है तो यहाँ पर वो शो होने लगेगा सभी। तो अच्छा रहेगा कि आप समर आईडी डालने से पहले एक बार कंफर्म हो जाएं, या फिर अपडेट नहीं है आपकी समर आईडी तो उसमें आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ या आधार नंबर, मोबाइल नंबर, ये सभी पूरी अपडेट उसमें कर लें समर आईडी में, तभी आप यहाँ पर समर आईडी एंटर करें। समर आईडी डालने के बाद आप यहाँ पर जानकारी खोजे वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो आपकी समर आईडी में डिटेल है वह यहाँ पर ऑटोफिल यहाँ पर ले ली जाएगी। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम अगर आपका है तो आप एंटर कीजिए, लास्ट नेम आपको एंटर करना है और यहाँ पर आपके आपका नाम या आपके पिता, अगर आप शादीशुदा हैं, फीमेल हैं तो आपके पति का नाम, और यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देनी है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वह एंटर यहाँ पर कर देनी है। और किस कैटेगरी से आप आते हैं, जैसे कि आप अगर जनरल से आते हैं तो यहाँ जनरल से ओबीसी, एससी, एसटी, यहाँ पर वो कैटेगरी आपको डाल देनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका पसंदीदा क्षेत्र, यानी कि आप एम्प्लॉय हैं या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉय हैं, आपको वह सिलेक्ट कर लेना है। और आपका धर्म क्या है आप वह यहाँ पर डाल सकते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, या फिर आप जो भी धर्म से बिलोंग करते हैं वह आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आपकी मैरिड स्थिति, यानी कि आप मैरिड हैं या अनमैरिड, वह सिलेक्ट कर लेनी है। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक फ़ोटो अपना देना होगा, तो आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके जो भी मोबाइल फ़ोन में फ़ोटो होगा गैलरी से आपका यहाँ पर फ़ोटो ले लिया जाएगा। भाई फ़ोटो दोस्तों मैक्सिमम साइज़ बीस के बी का होना चाहिए, तो यहाँ पर एक फ़ोटो आपका आ जाएगा, आप इसे अपलोड कर सकते हैं। और आगे मैं नीचे बता देता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों आपके राज्य क्या है वह आपका स्टेट चुन लेना है। यहाँ पर आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, रोजगार कार्यालय कौन सा लगता है, तो वह यहाँ पर ऑप्शन। दोस्तों जैसे ही आप अपना ज़िला एंटर करेंगे तो यहाँ पर रोजगार जो भी कार्यालय है आपके ज़िला में उसका नाम यहाँ पर शो हो जाएगा। लोकल बॉडी क्या लगती है वह यहाँ पर, यानी कि नगर पालिका या नगर निगम, तो वह भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे और आपका वार्ड नंबर क्या है, पिन कोड क्या है और आपका एड्रेस, तो यहाँ पर यह डिटेल आपको भर लेनी है। और यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं कि आप निःशक्त जन हैं, यानी कि किसी आप शारीरिक परेशानी का सामना कर रहे हैं, तो आप अगर हैं तो यहाँ पर एस कर देना है, नहीं है तो आपको नो पर टिक कर देना है। इसके बाद आवेदक पूर्व या वर्तमान में किसी संस्था में कार्यरत है, तो आप अगर कार्यरत हैं तो आपको यस और नहीं है तो आपको नो। और लास्ट में दोस्तों यह ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर आपको दोस्तों सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जो भी जानकारी आपने यहाँ पर दी है वह सेव कर लेनी है। अब यहाँ पर दोस्तों आप थोड़ा सा इसका दूसरा ऑप्शन देखेंगे तो यह थी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, यानी कि व्यक्तिगत जानकारी। अब इस पर आप क्लिक करके अपनी जो भी एजुकेशन डिटेल्स है वह यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से यहाँ पर एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जो भी आपकी योग्यता है, यानी कि आप जो भी पढ़ाई कर रहे हैं वह यहाँ पर चुन लेनी है और उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि आप ग्रेजुएट हैं या फिर आप अनग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, जो भी आपने किया हुआ है, योग्यता क्या है वह यहाँ पर देख लेनी है। और विषय समूह आप किस विषय से ग्रेजुएशन किया है वह यहाँ पर चुन लेना है और अतिरिक्त विषय हो तो यहाँ पर डाल लेना। किस स्कूल या बोर्ड विश्वविद्यालय से आपने पढ़ाई की है तो वह यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। और इसके बाद आपका वर्ष क्या है, उत्तीर्ण वर्ष, यानी कि आपने लास्ट उत्तीर्ण परीक्षा कौन से वर्ष में की है वह यहाँ पर आपको डाल देनी है। डिवीज़न आपका यानी कि ग्रेड क्या रहा है वह यहाँ पर आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। और अगर आपके पास कोई अतिरिक्त योग्यता है जैसे कि अन्य किसी प्रकार का डिप्लोमा, तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। और अंत में दोस्तों यहाँ पर लास्ट में आपको दिखाई देगा फाइनल सेव करें, यानी कि जो कुछ आपने डिटेल भरी हुई है वह अब आपको सेव कर देनी है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों जो आपका rojgar panjiyan होगा यानी कि रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके स्क्रीन पर शो हो जाएगा और आप उसे अपने मोबाइल में पीडीएफ के रूप में सेव कर सकते हैं या फिर आप उसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप अपना rojgar panjiyan कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैं एक बात और आपको बता देता हूँ, अगर आपको थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो प्रोफाइल का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक करके आप और भी अतिरिक्त जानकारी यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं अपनी प्रोफाइल में। ठीक है, तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी हमने फ़ोटो दिया होगा तो वह हमारा फ़ोटो यहाँ पर शो हो जाएगा, जो हमारा नंबर है वह यहाँ पर शो हो जाएगा और जो ईमेल दिया हुआ है वह यहाँ पर हमें दिखाई देगा। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट डिटेल्स और जानकारी भर सकते हैं, जैसे कि आप पैन कार्ड, आधार कार्ड अगर कुछ इसमें लगाना चाहते हैं तो वह यहाँ पर सिलेक्ट करके उसे भर सकते हैं, उसका नंबर यहाँ पर एंटर कर सकते हैं।
और उसकी एक पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी, तो उसे आप अपलोड कर सकते हैं। इस तरह से आप अपनी प्रोफाइल को कभी भी लॉगिन करके अपडेट कर सकते हैं। मेन आपका जो है rojgar panjiyan यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना rojgar panjiyan आसानी से अपने मोबाइल के द्वारा कर सकते हैं। और जब भी आपको उसमें कुछ अपडेट करना हो तो आपने जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है और जो पासवर्ड बनाया है तो उसके ज़रिए आप अपनी प्रोफाइल को अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। और सब कुछ कर लेने के बाद आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है यानी कि rojgar panjiyan उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप इसे लॉग आउट कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से यह थी पूरी जानकारी rojgar panjiyan नया बनाने की। आशा करता हूँ दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर आपके पास किसी प्रकार का कोई डाउट है या क्वेश्चन है तो आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।